झारखंड के पहले मुख्यमंत्री रहे और एनडीए फोल्डर के अगले मुख्यमंत्री के चेहरे babulal marandi जी 28 तारीख को अपना नामांकन दाखिल करेंगे। राज्य में जिस तरीके से सियासी उठापटक चल रही है और दावे प्रतिदावों का खेल चल रहा है, हमारे साथ babulal marandi जी हैं, बहुत अनुभवी और झारखंड का कोना कोना इन्हें तहे दिल से चाहता है। बाबूलाल जी, 28 तारीख को आप राजधनवार से एक बार फिर से नॉमिनेशन करेंगे, अपने क्षेत्र के लिए आपने क्या सोचा है?
देखिए, मैं समझता हूँ कि हमारा क्षेत्र भी झारखंड में ही है और जो मैं झारखंड के बारे में सोचता हूँ अपने क्षेत्र के बारे में भी सोचता हूँ। और झारखंड के बारे में मैं बार-बार लोगों से कहता हूँ कि भाई देखो, राज्य के विकास तभी संभव है तो उसकी पहली शर्त है कि राज्य में अमन चैन हो, दूसरी कि भ्रष्टाचार मुक्त शासन हो, ताकि आम लोगों को सहूलियत हो। सरकारी दफ्तरों में बाबू लोग सुना करें जनता की बातों को। आज ब्लॉक हो, थाना हो, अंचल हो, जो आम लोगों का जुड़ाव यहीं से होता है, लेकिन यहीं पर कोई सुनता नहीं है, बिना पैसा से कोई काम होता नहीं। तो हमने कहा कि यार इसके बाद फिर इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करना, अच्छी सड़कें हो, अच्छी बिजली हो, पानी हो, शिक्षा हो, स्वास्थ्य हो, ये जो बुनियादी सुविधाएं अगर झारखंड में उपलब्ध हो गई तो बाकी काम की रास्ता अपने आप खुल जाएगी। कानून व्यवस्था ठीक होगी, बिजली ठीक होगी, इंफ्रास्ट्रक्चर सड़कें ठीक होगी, तो फिर क्या है कि पूंजी यहाँ निवेश होगा, यहाँ से भी लोग बाहर पलायन नहीं करेंगे, उद्योग धंधा यहाँ लगेंगे, फिर लोगों को रोजगार के अवसर भी मिलेगा। इसका इतना ही गणित है। अच्छे अस्पताल होंगे तो बाहर लोग नहीं जाएगा। यहाँ से आज पैसा कहाँ जाता है? दिल्ली और आपका साउथ की तरफ पैसे जाते हैं, क्योंकि यहाँ अच्छे अस्पताल नहीं है, अच्छे डॉक्टर्स नहीं मिलते हैं, इलाज की उस प्रकार की सुविधाएं नहीं है। अगर वो सारी सुविधाएं यहीं हो तो बाहर क्यों जाएंगे? अच्छे शिक्षा की सुविधाएं यहाँ उपलब्ध हो ताकि बच्चों की शिक्षा ठीक ढंग से यहीं हो जाए, तो फिर काहे को बाहर जाएंगे? तो इसलिए मैं कहता हूँ, बड़ी-बड़ी बातें मैं नहीं कहता हूँ कि अगर ये छोटी-छोटी चीज़ों को ठीक से किया जाए, बाकी तो हम लोगों के चुनाव घोषणा पत्र में पंच प्राण भी जो हम लोगों ने लिया है उसमें सब कुछ हम लोगों ने लिखा है। अभी तो 5 संकल्प हम लोगों ने जारी किया है।
बिल्कुल सही बात है, पंच प्रण जो भारतीय जनता पार्टी का इस बार का ट्रंप कार्ड होगा, लेकिन 5 साल के हेमंत सोरेन की सरकार पर बीजेपी खास तौर पे निशाना साध रही है। ऐसी परिस्थिति में राज्य के पहले मुख्यमंत्री रहे babulal marandi जी और इनकी कार्यशैली से झारखंड बहुत अच्छे तरीके से परिचित है। लेकिन जिस तरीके से बाबूलाल जी अभी हेमंत सोरेन लगातार कर रहे हैं कि बीजेपी वाले लोग, पूंजीपति के लोग, ये लोग आकर हमको सत्ता से सारे लोग हमारे खिलाफ लग गए हैं। आज की तारीख में झारखंड में जो झारखंड की जनता है वो एनडीए पर आखिर भरोसा क्यों करे?
देखिए, पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि पिछले पाँच वर्षों से हेमंत सोरेन के नेतृत्व में कांग्रेस पार्टी, झारखंड मुक्ति मोर्चा, राष्ट्रीय जनता दल, ये सब मिलकर सरकार चला रहे हैं। पाँच साल इन लोगों ने क्या किया? झारखंड की जनता को इन लोगों ने ठगा है। पाँच साल इन लोगों ने झारखंड को लूटा भी है, लुटवाया भी है, यही तो हुआ है। अब जब मैं ये कहता हूँ कि पाँच वर्षों तक इन लोगों ने ठगा है, तो एक एक चीज़ आप देख लीजिए। पिछले इनका जो घोषणा था कि सरकार हमें बना दीजिए, गरीबों को साल में बहत्तर हज़ार रुपया देंगे। भाई पाँच साल पूरे हो गए, आपने एक भी व्यक्ति को कुछ तो देना शुरू करते तो समझते चलो कुछ तो कर रहे हैं, वो नहीं तो कर दिया, लेकिन वो नहीं किया। आपने कहा था कि माँ बहनों को भी चूल्हा खर्च दो हज़ार रुपया महीना में देंगे, पाँच साल पूरा हो गया। अरे दो चार दस महीना ही दे देते तो भी समझते कि चलो कुछ तो कर रहा है, किया नहीं। आपने लड़कियों को क्या कहा था कि शादी होगी बेटी तुम्हारी तो हम सोने की सिक्का देंगे, आपने दिया नहीं। जो विधवा है, वृद्ध है, दिव्यांग है, आपको कहा था कि ढाई हज़ार रुपया उनको पेंशन देंगे, दिया नहीं आपने। नौजवानों को आपने क्या कहा था? बाबूजी का कसम खा के उन्होंने कहा था कि भाई हम शिबू सोरेन के बेटे हैं, पाँच लाख लोगों को नौकरी नहीं देंगे तो हम राजनीति से संन्यास ले लेंगे। भाई पिताजी के कसम खाने के बाद आपने पूरा नहीं किया। जितना भी यहाँ एग्जाम हुआ, जीपीएससी का, जेएसएससी का, क्या हुआ? सब पेपर लीक हुआ, सब नौकरी बेचा गया। इसका प्रूफ के साथ लड़कों ने सरकार को, कमीशन को लिख करके दिया। सब मामला यूं ही फंसा हुआ है। लड़के जॉब के लिए हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट तक दौड़ लगाते हैं। कैसे इन्होंने किया कि पिछले दिनों जॉब के लिए एक्साइज विभाग में पुलिस की बहाली हुई, दौड़ते दौड़ते उन्नीस बच्चे की मौत हो गई। भाई आपके थोड़ी कोई ही कोई संभावना नहीं है, बच्चों के भविष्य को आप बर्बाद कर रहे हैं। पाँच लाख नहीं दिए, भविष्य को आप बर्बाद कर रहे हैं। तो हर कोई आज दुखी है। आपने विधानसभा में दो हज़ार बीस में सरकार बनते ही बजट सत्र में आपने क्या कहा था? रोजगार नहीं तो बेरोजगारी भत्ता, बीए पास को पाँच हज़ार, एमए पास को सात हज़ार। अरे कुछ आप दिए नहीं तो आपको लोग क्यों देंगे? बाहर। और इसके बाद दूसरी तरफ आपने झारखंड को पूरे लूटा, बालू हो, पत्थर हो, कोयला हो, लोहा हो, कोई चीज भी आपने खनिज पदार्थ को नहीं छोड़ा, सब कुछ आपने लूटा और लुटवाया, खूब अपना तिजोरी भरे आप लोगों ने। और उसके बाद इस सेना तक की जमीन को नहीं छोड़े, ट्राइबल की जमीन की सीएनटी एक्ट का जितना छेड़छाड़ हुआ, कलकत्ता में फर्जी कागजात बनते थे, जमीन बिकते थे। आप आसपास में जाकर के घूम लीजिए चारों तरफ, सब त्राहिमाम त्राहिमाम कर रहे हैं। भैया तो लगता है कि जमीन के दलालों की ये सरकार बन गई।
भारतीय जनता पार्टी तो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की गरीब कल्याण योजना धरातल पर पहुंचाए, चाहे प्रधानमंत्री आवास हो, चाहे शौचालय हो, चाहे क्या कहते हैं आयुष्मान योजना के तहत स्वास्थ्य की सुविधा हो, पाँच लाख रुपया तक की बीमा, किसानों के खाते में पैसा, गरीब कल्याण अन्न योजना पाँच किलो प्रत्येक महीना अनाज मिल रहा है। तो ऐसे असंख्य काम को देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में काम हो रहा है। भारतीय जनता पार्टी झारखंड में भी अभी तक हम लोगों ने पांच संकल्प को जारी किया है, पांच प्रण जिसे आप कह रहे हैं कि हम लोगों ने किया है कि भाई सरकार बनेगी तो पहले कैबिनेट में होगी इक्कीस सौ रुपया महिलाओं को पेंशन मिलेगा और प्रत्येक महीना के ग्यारह तारीख को पहले कैबिनेट में निर्णय हो जाएंगे।
चलिए बाबूलाल जी से एक सवाल मैं जरूर करना चाहूंगा, चूंकि ये प्रदेश की जनता का सवाल है कि महिलाओं और युवाओं पर फोकस करते हुए हेमंत सोरेन की सरकार ने दावा किया है कि बीजेपी हांफ रही है, लेकिन अब babulal marandi एनडीए फोल्डर का प्रमुख चेहरा है। अगर बीजेपी की सरकार एनडीए फोल्डर की सरकार आती है, पहले तो सरकार आती है, इसके विषय में बाबूलाल जी से जानना चाहूंगा। इस बार एनडीए का कुनबा एक बार फिर से सजा हुआ दिखाई पड़ रहा है और आपकी सरकार बनती है तो किन मुद्दों पर खास फोकस होगा?
देखिए, अभी तो मैंने जितने आपको मुद्दा बताया, शुरू में हमने कहा कि भाई हमारे सामने ये सारे विषय है, जो पांच प्राण है और भी घोषणा पत्र में जारी होंगे बाकी सारी चीज़ें, और उसके साथ साथ जो मैंने आपको नट सेल में जिसको बताया, जिसको कह सकते हैं सबका साम्राज्य, भाई कानून व्यवस्था ठीक होगी, भ्रष्टाचार मुक्त शासन, भ्रष्टाचारियों को जेल जाना पड़ेगा, चाहे अफसर हो चाहे पदाधिकारी नेता हो, कोई भी हो, लूटने की छूट किसी को नहीं दी जाएगी, तिजोरी में बंद है तो उसको भी निकाला जाएगा।
अच्छा चलिए, एनडीए फोल्डर का कुनबा एक बार से फिर से सजा है, क्या दावा करेंगे बाबूलाल जी इस बार?
नहीं, दावा क्या करेंगे, सरकार बनाने जा रहे हैं बीजेपी, एनडीए गठबंधन। और पिछले चुनाव में, लोकसभा के चुनाव में इक्यावन सीटें थी जहां पर लीड किए थे। हम सब लोग प्रयास कर रहे हैं और इस बार मैं कह सकता हूँ इक्यावन प्लस सीटें इस बार एनडीए गठबंधन के खाते में जाएंगे।
देखिए, आप भी देख सकते हैं babulal marandi जी के चेहरे पे वो आत्मविश्वास झलकता हुआ दिखाई पड़ रहा है और इक्यावन प्लस लाएंगे। जाहिर सी बात है कि एनडीए कुनबा इस बार मजबूत दिखाई पड़ रहा है। 2019 वाली स्थिति नहीं है। अब इन परिस्थितियों में जिस तरीके से babulal marandi जी का दावा है और जो जमीनी मुद्दे इन्होंने बताए हैं, वाकई में झारखंड भी उसे महसूस करता है। तो मैं तो आपसे यही अपील करूंगा कि ये चुनावी बिसात बीत चुकी है, लेकिन हर लोग वोट डालने जरूर जाइए, क्योंकि वोट डालना आपका अधिकार है। पांच साल में एक बार यह अधिकार आपको मिलता है। आप अपनी पसंद की सरकार को चुनिए। कैमरा पर्सन सुरेंद्र प्रसाद के साथ ब्रजेश राय, Samachar Plus, रांची।